Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम करने वाले हैं एक स्पेशल रेमेडी जो हमारी स्किन के लिए काफ़ी ही लाभदायक होगी। ज़्यादातर क्या होता है कि आजकल लेडीज़ सभी वर्किंग वुमेन हैं तो उनको इतना टाइम नहीं मिलता है कि वो अपने SkinCare कर सके। और आज जो मैं रेमेडी बताने वाली हूँ वो बहुत ही ईजी है, आप कभी भी इसको इस्तेमाल कर सकती हो, इसके कोई भी कोई भी इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो इस रेमेडी को शुरू करने से पहले तो आइए मैं आपको बता देती हूँ कि हमारी स्किन पर काफ़ी स्पॉट्स होते हैं, कभी-कभी हमारे जले कटे के निशान रह जाते हैं, पिंपल्स के निशान रह जाते हैं, हमारा चेहरा काला होता है, आसमान होता है। हम क्या करते हैं, अपने कॉन्फिडेंस को खो देते हैं। उसी कॉन्फिडेंस को वापस लाने के लिए आइए हम एक नेचुरल रेमेडी का प्रयोग करेंगे। अगर हम बाज़ार की चीज़ें यूज़ करते हैं तो उससे हमारी स्किन बहुत ही इफ़ेक्ट करती है, बट हम नेचुरल स्किन को यूज़ करेंगे तो ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही लाभदायक होगा और इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आइए हम शुरू करने से पहले आपको इंग्रीडियंट्स बता देते हैं। हमें लेना है मसूर की दाल रात में भिगोई हुई, चावल रात में भिगोया हुआ। आप इनको भिगो दीजिए रात को और इसके इस्तेमाल करना है। अगर आप चाहते हैं तो इनका पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। आपके पास टाइम नहीं है, आप वर्क कर रहे हैं तो आप ऐसा करिए, इनके पाउडर को आप रख लीजिए बना के। जब आपको लग, जब आप फ्री होते हैं तो आप इसको अपनी स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया है, रात में भिगाई हुई दाल को निकाल लिया है और रात में भिगाई हुई चावल को भी हमने ले लिया है। दाल में जो एंटीबायोटिक होते हैं जो हमारी स्किन के लिए काफ़ी ही फ़ायदेमंद होते हैं, क्योंकि मसूर की दाल काफ़ी ही स्किन के लिए हेल्दी होती है और चावल हमारी स्किन के लिए एक स्क्रबर का काम करते हैं। अगर आप चाहते हैं तो इसे चावल को दरदरा पीस कर इसके शहद के साथ लगाकर आप स्क्रब भी कर सकते हैं, क्योंकि ये एक नेचुरल स्क्रब का काम करता है। तो है और हमें साथ में कच्चा आलू लेना है और उसके, उसको पीस में काट कर उसमें डाल दें। ये आलू का इफ़ेक्ट ये होता है कि हमारी स्किन में किसी प्रकार के दाग धब्बे हों, जले कटे के या असमान रंगत के या फुंसी या फोड़े के, तो वो, वो उसको पिंपल्स को, दाग को मिटाने की क्षमता रखता है। ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आज मैं बताऊंगी कि आप इस पैक को कितने तरीके से यूज़ कर सकते हैं। पैक एक होगा, तरीके तीन होंगे, क्योंकि हमारी स्किन कई टाइप की होती है जो स्किन को सूट नहीं करता है। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि इस पैक को आप तीन तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हमें करना है कि एक मिक्सी का जार लेना है, उसमें मसूर की दाल को, चावल को डाल देना है और इसी का पानी हमें डालकर इसको पीसना।
ठीक है, ना ही ज़्यादा हमें गीला रखना है, ना ही ज़्यादा हमें इसको मोटा रखना है, हमें इसको मीडियम ही रखना है। तो पहले हम क्या करेंगे कि किसी की स्किन सेंसिटिव होती है तो वो ज़्यादातर लेमन का यूज़ नहीं कर पाते, तो हमें क्या करना है, एक बाउल में चुटकी भर हल्दी लेना है और हल्दी में इस पैक को डालना है और इस पैक को मिक्स करना है और आप इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए तो एक अच्छा पेस्ट बन जाएगा। आप इस पेस्ट को अपनी स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं। अब बहुत से लोगों की स्किन ड्राई होती है तो वो कुछ नहीं लगा पाती हैं, तो आप ऐसा करिए तो इस पैक के दो चम्मच लीजिए, उसमें आप कॉफ़ी, नारियल का तेल और शहद यूज़ कर सकते हैं। इसकी, इस पैक से आपकी स्किन ग्लोइंग फेयरी तो होगी, साथ में इसमें मॉइस्चराइज़र और सॉफ्टनेस भी आएगी। और जब आप इसको अप्लाई करेंगे और इसका रिज़ल्ट देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे, क्योंकि ये रिज़ल्ट इतना अच्छा होगा कि तो आप ये सोचेंगे कि इसे मुझे पहले ही इस्तेमाल कर लेना चाहिए था, क्योंकि ये शहद होता है, हमारी स्किन नेचुरल का, का एक अच्छा इंग्रेडिएंट होता है जो नेचुरल होता है, जो हमारी स्किन को बहुत ही सॉफ्टनेस प्रदान करता है। और थर्ड स्क्रब हम इस्तेमाल करेंगे तो हम उसमें कर्ड का यूज़ कर सकते हैं। आप एक दही में कर्ड लीजिए, दो चम्मच कर्ड लीजिए और उसको ये पैक को मिलाइए और साथ में गुलाब जल भी डाल सकते हैं। ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इस रेमेडी को हर स्किन टाइप के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर किसी की स्किन ऑयली है तो आप उसे लेमन यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी की स्किन रफ़ है तो आप उसमें नारियल का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी की स्किन सेंसिटिव है तो आप शहद का यूज़ कर सकते हैं। ये पैक एक है और इसमें कई चीज़ें मिला के आप अपनी तरह कैसे पैक इस्तेमाल बना सकते हैं। तो आप भी इस पैक को लगाइए। जब आप इस पैक को लगाएंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे अपने रिज़ल्ट को देखकर। आपका फेस ग्लोइंग, इस चमकदार और काफ़ी इफ़ेक्टिव लगेगा, क्योंकि हम और आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी आएगा। तो मैं ये रिकमेंड करूँगी कि आप बाहर की केमिकल चीज़ों से अच्छा है कि अपनी स्किन पे ये नेचुरल चीज़ें अप्लाई करें। इसी वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपने फ्रेंड्स की भी हेल्प करें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।